गईज अपने C++ course को हमने काफी आगे तक देखा और अब हम यहाँ पर वापस से pointers की बात कर रहे हैं और उसका reason यह है कि हम लोग pointers को अभी बहुत जादा इस्निमाल करने वाले हैं आज के इस वीडियो में जल्दी से हम लोग क्या करेंगे यह देखेंगे कि किस तरह array बनाया जा सकता है pointers का मैंने आप लोगों को पिछले वीडियो में एक अच्छा idea दे दिया था कि किस तरह से हम लोग array of pointers बना सकते हैं कि objects को point कर रहा है नए objects को point कर रहा है ठीक है यानि कि array of 10 objects बन जाएंगे और उनके pointers हमको मिल जाएंगे ठीक है in fact सारे pointers नहीं एक pointer मिल जाएंगे जो कि पहले object को point कर रहा है अब मैंने इतना कुछ बोल दिया और बड़े वेगसे तरीके से बोला तो चलो देखते हैं यारी कि इस बात का मतलब क्या है जो कि मैंने बोली तो मैं अबर करूँगा क्या भी जल्दी से एक नई फाइल बना लूँगा जिसका नाम में रखने वाला हूँ tude52.cpp यहाँ पर मैं boiler plate code डाल दूँगा boiler plate code डालने के बाद सबसे पहले मैं class बनाऊँगा class का नाम में रख दूँगा किराना मान लोग कि एक किराने की दुकान है ठीक है और मैं शॉप कर देता हूँ यार मैं शॉप कर देता हूँ कुछ लोगो हिंदी के जो variables हैं वो अच्छे नहीं लगते हैं तो कोई बात नहीं मैं शॉप कर दिया आप लोगो हिंदी variables से कोई दिक्कत तो मुझे comment में बताओ, खेर मैं तो enjoy करता हूँ इस तरह के variables बनाने की और मेरा जो desi style है वो भी maintain रहता है और मैं coding भी करता हूँ anyways तो यहाँ पर हमने shop नाम से एक class बना ली है, अब मैं क्या करूँगा मैं यहाँ पर लिखूँगा कि int और मैं लिख दूँगा उसकी id मानलो मेरी id है item की और उसके बाद price है उसका int और int गया float कर देता हूँ मैं इक function डालूँगा public के अंदर जिसका नाम मैं रिखूँगा get data और मैं रिखूँगा int a offload b और उसके बाद में कहूँगा जो id है उसको कर दो a और price जो है उसको कर दो b और इस function का इस्तिमाल करके कोई भी इंसान data set कर सकता है sorry इसको मैं set data कर देता हूँ और get data में क्या होगा get data में उसको वो data डिस्प्ले हो जाएगा तो इसका नाम आप display data कर सकते हो get data भी कर सकते हो data का d में capital लगना चाहता हूँ क्योंकि यह देखो capital रखोगे तो camel case में रहेगा और readable रहेगा जब बड़ा हो जाएगा program तो तो वहां पर यह चीज जो है बहुत जादा वह जाती है ठीक है यहां पर यह जो get data है वो खुछ लेगा तो मैं void लिखो या कुछ ना लिखो बात बराबर है यहां पर मैं लिखोı on cout और इसकе बाद मैं लिखंग है की code of this item is और इसके बाद मैं लिखंग की id और उसके बाद handle और उसके बाद मैं लिख दूँ see out और मैं आपर लिख दूँ price of this item is और यहाँ पर मैं लिख दूँँगा price और उसके बाद वापस से handle और यहाँ पर मैं इस तरह से करूँगा तो मेरे पास दो functions बन चुके हैं and I am ready to create an array of objects अब मैं एक array बना लूँगा objects का और अब देखना मैं क्या करूँगा देखो यह class तो समझी गए होगा आप लोग क्या बनाई है आपको यार इतनी class हैं मैंने अगर आप लोग यहाँ पर यह video देख रहे हो तो आप लोग अपने आप से कहोगे कि इन 50-51 वीडियो में मैंने इतनी class हैं बनाई हैं इतने concepts clear कि यह अब आपको हलवा लग रहा होगा अगर आपने वीडियो देखे हैं तो अच्छे से तो आपको यह हलवा लग रहा होगा आप कहरे होगा यार यह क्या है यह बहुत असान है ठीक है उस टाइप से आप लोग कर रहे होगे अब क्योंकि यह आसान है आपको लग रहा है अब हम चलेंगे pointers की दुनिया में यहां से ठीक है तो मैं आपर करूँगा क्या कि मैं कहूँगा कि shop जैसे कि int होता है वैसी अब shop है class क्या करता है classes and objects क्या होते हैं आपको custom data types बनाने में मदद करते हैं और जिस तरह से यहां पर मैं शायद int लिखता शायद float लिखता शायद care लिखता अब मैं shop लिख रहा हूँ ठीक है मैंने लिखा यहां पर shop और उसके बाद मैं आपर लिखूँगा star ptr is equal to और मैं आपर लिखूँगा new shop और ये bracket देख न ये bracket मेरा square bracket है और मैं 10 job बना लूँगा ठीक है या फिर मैं काम और कर सकता हूँ मैं आपर लिख सकता हूँ size और मानलो मैं आपर int size is equal to कर देता हूँ 10 कर देता हूँ ठीक है जब आप नए है प्रोग्रामिंग में और C++ to be specific में तो आप लोगों को यह चीज ना रोड़ी डराओनी सी लगती है लेकिन मेरी बात को आप लोग समझो यहां पर चीजे आसान बनाने के लिए मैं आया हूँ आप लोगों के लिए shop start ptr बिलकुल यह इसी तरह है अच्छा अगर आपको यहां पर डर लग रहा है बहुत सारे लोग मुझे comment करके बोलने थे कि यह pointers का थोड़ा सा अभी भी मुझे डर लग रहा है अच्छा यह चीज तो आपको समझ में आती है ना ampersand size अगर मैं ऐसे लिख दू तो मैं सिर्फ समझाने के लिए यह चीज लिख रहा हूँ यह चीज समझ में आती है ना आपको कि जो pointer है यह integer pointer जो है उसके अंदर डाल दो यह इसका address size का address pointer क्या करता है address store करता है जैसे कि आपके धर में container होता है वो चामल store करता है एक container जैसे जो integer pointer है वो integer का address store करता है और integer variable integer को store करता है integer pointer किसी integer का address store करता है तो यहाँ पर आप समझो यह बरबात को ठीक है अब यहाँ पर इसको मैं comment out कर दो हूँ क्योंकि बस मैं आपको समझाने के लिए बता रहा था अब इसी चीज को थोड़ा सा advance लेके जा रहे हम कहरे हैं मैं integer data type यूज नहीं करूँगा ना integer data type मैं यूज नहीं करूँगा मैं क्या यूज करूँगा मैं shop data type यूज करूँगा जो कि मैंने class की मदद से बनाया है क्या यूज करूँगा मैं shop data type अब अगर पुराने वीडियो को हम देखे हैं तो हम shop को int और float की तरह यूज कर रहे हैं या अगर आप लोगों को ले कर जाओं पुराने वीडियो में जैसे Simple Calculator, Scientific Calculator ये बनाया है, ये देखो हम लोग बिलकुल Int की तरह, जैसे कि Int A करते हैं, वैसे Hybrid Calculator Calc करा हमने, ठीक है, तो उसी तरह, यहाँ पर आप लोग देखो, मैं Shop को Int Float की तरह इस्तिमाल करा हूँ, और क Shop का, जो की Shop Object है, उसका Address, लेकिन यहाँ Catch है, अब ये चीज़ जो मैंने आपर लिखी है, मैं इसको थोड़ा आगे लिखे जाता हूँ, इस चीज़ को थोड़ा आगे लिखे जाता हूँ, यहाँ पर यह जो लिखा है, मैं कह रहा हूँ कि अब मैं M% Size Store नहीं कर रहा हूँ मैं, मैं आपर इसमें New Int 34 Store कर रहा हूँ, इसका मतलब गया हुआ, इसका मतलब कि dynamically 34 Integer Store करने भर की Memory Allocate कर दो, मैं Compiler से कह रहा हूँ, Compiler देवता, Compiler देवता 34 Integer Store करने जितनी Memory को Allocate कर दो, Please, Please कर दो, Compiler बोले का, बेटा, बेटा कर रहा हूँ, चिंता मत करो, मैं तुमारे सा के लिए पैदा हूँ, वो कहेगा, ठीक है, मैं 34 तुम्हें, जो Integer से हैं, वो Allocate करके दे रहा हूँ, ठीक है, मज़े करना जिंदगी में, वो 34 Integer जितनी Memory Allocate करके दे देगा, और उस Memory का, जो Memory Block उसने Allocate किया है, उसमें से पहले Block का Address, PTR में Store कर देगा, वो कहेगा, कि तु जोड़ा असान बनाने के लिए आपको बताया था, लेकिन इसी चीज को अब इस पर लगा लो, Shop वाले पे, Shop Star PTR is equal to New Shop, और Size, यानि कि आप Compiler देवता, मुझे Size जितने, यानि कि 2, इसको मैं 3 कर देता हूँ, अगर मैं 3 करूँ, 4 करूँ, मेरी मर्जी है, कितना भी कर सकता ह मैं, मैं कह रहा हूँ, Compiler देवता, मुझे 3 Shop के Objects परदान करा दो, Compiler देवता कहेंगे, ठीक है, करा देता हूँ, तुमको मैं काम करता हूँ, जो तुमारा Shop Object है, इसको जितनी Memory चाहिए, उतनी Memory Blocks, मैं जितने में की 3 Shop के Objects Store हो जाए, मैं Allocate कर देता हूँ, और वो Memory Block Allocate करन और फिर तुम PTR Plus Plus करके आगे बढ़ते चले जाना आपको ओगे, ठीक है बाई, बिल्कुल सही, तो आप लोगों को यहाँ पर यह जो Block of Memory है, वो मिल गया, ठीक है, चलो जी बढ़िया, अब यह चीज़ आप लोगों को मिल गई, तो अब देखो क्या होगा, अब यह जो Pointer है, उसका Type क्या है, उसका Type है Shop Star, यानि कि वो Shop Object का, Sorry, Shop Class का एक Object Store करता है, Shop Type का एक Object Store करता है, अब मेरे पास यहाँ पर तीन Object बनके आ चुके हैं, अब इन तीन को मैं इस्तेमाल कैसे करूँ, मालनो मैं एक Shop में रखना चाहता हूँ, एक Shop मालनो मेरी किरा ने की है, एक Shop मेरी सबजी की है, तो मैं आप लिख देता हूँ, एक है मेरा General Store, Atomic Store और उसके बाद एक है मेरी Veggies की Shop, और एक है मेरी मालनो, एक Veggies की है, और एक और Shop का नाम मैं यहाँ पर रख देता हूँ, क्या रख हूँ, मैं यहाँ पर मालनो, Hardware रख देता हूँ, ठीक है, और नाम मुझे निकालने में अपने दिमाग से इतना टाइम बता नहीं क्यों लग रहा है, कोई बात नहीं है, तीन दुकाने मैंने लगी, Journal Store, Veggies और Hardware, ठीक है, अब देखो इन तीनों को मैं कैसे यहाँ पर करूँगा, For Loop, अगर आप लोग को नहीं आता है अभी, तो that's your problem, आप लोग को इतरेट करूँगा, बाइद अगर ऐसा है सच में, सीरियसली अगर ऐसा ही कि आपको For Loop नहीं पता, तो मैं तो कहूँगा, आप यहाँ पर कर क्या रहे हो भी इस वीडियो में, अफें मत हो ना, लेकिन अगर आपको For Loop भी नहीं पता, तो आप Pointers क्यों देख रहे हो, मतलब ऐसा मुझे Comments आ जाते हैं कभी-कभी कि एक Advanced Topic में Basic Topic का सवाल, जो कि अलड़ी पढ़ाया होता है मैंने, मैंने कभी ऐसा किया ही नहीं है कि मैं एक Advanced Topic पढ़ा रहा हूँ और जो उसका Ground Basic है वो मैंने बताया नहीं है, और मैं बिना बताया ऐसा कर रहा हूँ कि भाई, यह हो जाता है, वो ऐसे हो जाता है और आपकी प्राप्लॉम होगी, तो कभी भी ऐसा मिलता है चैनल पर मेरे तो आप देख लिए अगर और बन रखेया प्लेस्ट या नहीं क्योंकि इतने सारे वीडियो हो गए है कि आप लोग यह स्क्रॉल करोगे ना अगर पेज़ तो नहीं देख पाऊगी वीडियो ते अच्छे से, प्लेलिस्ट में आपको आना पड़ेगा, और प्लेलिस्ट में आप लोगों को यहाँ पर लोकेट करना पड़ेगा, और उसके बाद भी कभी कोई वीडियो प्लेलिस्ट से ने लिखा है वो एक ही दुकान के आइटम मान लो मैं यहाँ पर इसको जॉर्णल स्टोर आइटम वेजीज आइटम और हाडवेर आइटम कर लेता हूं जो कि एक मॉल के अंदर है ठीक है तो मैं आपर करूँगा क्या कि एक मॉल के अंदर तीन आइटम से इन तीन प्रकार के इसा करके मान लेते हैं ताकि तोड़ा रियल वर्ट से भी आप लोग जो है इसको रिलेट कर बाऊगे कर आप रिलेट नहीं कर पाऊगे तो फिर आपको भी अजीब लगेगा तो यहां पर शॉप स्टार पी टी आर को मैंने इस तरह लिखा अब मैं क्या करूँगा अब मैं इसके बाद मैं लिखूँगा कि id of id and price of of item और उसके बाद मैं क्या करूँगा यहां पर कुछ इस तरह से मैं लिख दूँगा i plus one क्योंकि zero से start हो रहा है मेरा i और उसके बाद मैं क्या करूँगा मैं user से पूछ लेता हूँ मैं कहता हूँ तो मैं एक काम करता हूँ एंटर करो मैं user से कहता हूँ एंटर id and price of item 1 ठीक है तो यह item 1 यह है item 2 यह item 3 यह आपको पता होना चाहिए ठीक है मैंने यह इस तरह से item बनाए और इनको आपको item भी ले सकते हूँ जैसे कि दाल चामवल रोटी ऐसे भी ले सकते हूँ कि मैंने जो shop object बनाए वो एक दुकान क यह item का object है तो यह shop कम shop item जादा है तो मैं इसको rename कर देता हूँ shop item के नाम से और rename से आप डरना मत बिल्कुल भी नाम कुछ भी रख सकते हैं मैं जिसको सही represent करने के लिए shop item कर रहा हूँ कि एक shop का item तो shop का जो id and price of item मैंने आपर लिख दिया अब यहाँ पर आप जो है ले ल ठीक है int p और q मैंने बना दिये अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा मैं कहूँगा कि p और q मेरे पास आ गए है अब मैं इस function का इस्तेमाल कर सकता हूँ set data का और मैं set कर सकता हूँ price और जो sorry p और q क्या है मेरे p है मेरा जो serial number या id जो आपने डाली है वो और जो मेरा q है वो price ह तो मैं यहाँ पर यह जो function है यह set data call कर सकता हूँ क्योंकि ptr एक pointer है तो मुझे क्या करना पड़ेगा उसको dereference करना पड़ेगा सबसे पहले मुझे उस ptr को dereference करने के बाद अब यह ptr मेरा dereference हो चुका है इसको dereference करके जो object मुझे मिलेगा मैं उसका क्या करूँगा उसका set data run करूँगा ठीक है और उसके set data को क्या दूँगा मैं दूँगा p और q लेकिन मैं ऐसा q करूँ जब पिछले वीडियो में मैं अल्यडी arrow operator बता रखा है तो मैं ptr को arrow operator लगा कर ऐसे करूँगा और यह दोनों identical है उपर मैंने इसलिए लिए लिखा है ताकि आप arrow operator को सही से सम यह करके पूछता जाएगा आपसे कि अब बता दो क्या अब बता दो क्या अब बताओ क्या है पहले item को बताओ दूसरे item को बताओ तीसरे item को बताओ फिर finally वो आपको एक अच्छी से report display करते तो अच्छा रहेगा तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर कि एक एक और follow लगाता ह जो कहां से जाएगा जो जाएगा मेरा जे से लेकर कहां तक जाएगा size तक और उसके बाद जो code है उसमें मैं क्या लिखूँगा मैं आपर लिखूँगा कि item number item number यह वहला item number नहीं है यह item number है मैं i को यूज कर लेता हूँ ठीक है तो मैं यहाँ पर enter नहीं लगाँगा क्योंकि मैंना i को अल्रेडी जो है declare कर दिया तो मैं आपर j नहीं i use कर लेता हूँ इतने variable नहीं बनाता हूँ सेव गिया मैंने और i plus one और उसके बाद यहाँ पर handle और उसके बाद मैं आपर क्या करूँगा मैं आपर कहूँगा कि भाई ptr का जो है get data run कर दो और get data run up करोगे ptr का तो आपको इस pointer का जो data है वो प्रिंट हो के मिल जाएगा जो कि मैंने आपर किया है get data के अंदर लेकिन ए होगे तो last वाले object के आगे वो point होने लग जाएगा तो आपर दिक्कत पड़ जाई है आप लोगों और in fact जब यह loop run करेगा last वाले object के लिए तो ptr plus होगे किसी औरी memory address में चला जाएगा तो ptr जो point है रहे वो सही जगबर point नहीं कर रहा होगा तो मैं काम करता हूँ एक ptr temp भी बना लेता हूँ जो कि मैं एक ptr temp बनाऊंगा जो कि क्या करेगा जो कि ptr के बराबर होगा और वो shop item star करके मैं बनाऊँगा अब आप लोग सोच रहो कि मैं क्या कर रहा हूँ लेकिन मैं आप लोगों इस चीज को समझा देता हूँ जो मैंने क्या किया मैंने जो ptr temp पे एक और pointer बनाया है जो कि कहा point कर रहा है पहले object में point कर रहा है तो मान लोग कि तीन हमारे पास objects है ठीक है मैं आपर लिखता हूँ 1,2 और 3 ये तीन objects है हमारे पास जो कि dynamically बने है हमारी इस line से line number 27 से एक बार जब हमारे पास बन गए तब हमने क्या किया हमको एक pointer मिला ptr कहा हो तो ये जो ptr है वो यहाँ point कर रहा है one पे ठीक है फिर जब मैंने इस for loop को चलाया तो ptr कहा point करने लग जाएगा अब मैं एक मिट आप लोग को इसको समझाने के लिए दो tap देता हूँ और यहाँ पर जो ptr है मेरा वो अब दूसरे for loop पर ऐसे point करने लग जाएगा two पे ठीक हर iteration में increment किया तो ptr plus plus जैसे ही मैं करूँगा दूसरे object में आ जाऊँगा अब ptr फिर मैं ऐसे करूँगा एक और बार plus plus तो third object पे आ जाऊँगा फिर उसकी बाद जब मैं third object को यहाँ पर process कर रहा हूँगा तब ptr को मैं कई और ही भेज़ दूँगा अब अगर मैं दूसरे for loop में भी ptr को इस्तिमाल करूँगा तो error आएगा इसलिए मैंने क्या किया कि जब मैं यहाँ पर था जब मैं यहाँ पर था पहले वाले में point कर रहा था तब मैंने ptr के साथ साथ एक ptr temp को भी ले लिया और ptr temp को लेने के बाद सिर्फ मैंने move तो अपना पहले वाले for loop में p आपको असान लग रही होगी वरना कोई बात नहीं seriously कोई बात नहीं चलेगा एकदम चलेगा and I hope कि आपको यह clear हो रहा होगा ठीक है तो one two three मैंने यह जो बनाए है objects इसको पहले मैंने एक pointer को use करके मैंने इसको iterate कर लिए अब यह तीन नहीं 3000 भी हो सकते थे तो pointer 3000 तक आगे जाता और PTR temp जो है उसको मैंने क्या किया PTR temp की मदद से मैंने इसको वापस से trade करके इसका जो get data function है वो run किया तो मैं इस वाले visual को comment out करके रखूंगा ताकि आप लोग जो है इसको समझ पाएं इस code में और उसी के साथ-साथ मैं क्या करूंगा कि यह तो मैंने किया अब मैं इसके बाद को run करता हूँ obviously program को मैंने run तो किया ही नहीं है and I hope कि को error ना है error आ रहा है यह कह रहा है कि I was not declared in the scope okay तो मैंने I को पहले से नहीं बनाया था कर मैं इसको इस तरह से करता तब तब मैं A की I दोनों for loop में use कर पाँगा हाँ अब चल जाएगा हमारा program तो यह कहा रहा है enter ID and price of item 1 ठीक है तो पहले item की ID और price मान लो मैं ID दे रहा हम इसको 1001 और price में दे रहा हम इसको 45.78 रुपीज तो मेरे पास एक problem यहाँ पर मुझे दिखाई दे रही है जो Q है मेरा वो एक float होना चाहिए जो कि मैंने int बना रखा है क्यों float होना चाहिए क्योंकि मेरा जो price है वो float है तो मैं यहाँ पर करूँगा क्या है इसको मैं लिख दूँगा float Q और अब मैं अपने program को run करूँ तो आप JOE은 पूछ रहा है ID and price of item 1 तो मैं 1001 डालुगा और इसके बाद one डालुगा और फियर उसके बाद 1002 डालुगा उसके बाद, price जो इसका price है वो 2 डालुगा और इसके बाद item 3 जो है उसका में डालुगा 1003 और इसका जो price है वो में डाल देता हूं, 3 डाल देता हूं, 3.77 इंडाल देता हूँ और यहाँ पर देखो बड़े कमाल का output आ रहा है कि item 1 item number 1 का जो code है वो ये है, item ये है तो यहाँ पर कुछ गड़बड मैंने जरूर से किया और मैं देखता हूँ कि वो गड़बड क्या है ओके तो सबसे बड़े गड़बड तो यही है कि मैंने PTR use किया है, जबकि मैंने PTR temp बनाया, मैंने आपको पूरा concept समझाया कि क्यों PTR temp यूज करना है, लेकिन मैंने PTR temp को use ने किया, तो मुझे PTR temp को use करना है, क्योंकि PTR तो अभी मेरा आगे जा चुका है, यहां पर आगे जा चुका है, मुझे PTR temp यूज करना जो यहां point कर रहा है, तो दूसरे for loop के लिए ही मैंने PTR temp बनाया और मैं उसी को जोई लगाना भूल गया, तो होती है यह सब गलतिया, thousand one और इसको मैं 1.1 कर देता हूं price को, फिर thousand two और मैं price को कर देता हूं 1.2 और thousand three, और मैं price को कर देता हूं 3.3, और यहां पर देखो एकदम beautifully हमारा program बन चुका है और सारे codes और prices जो है वो आ रहे हैं, शायद ये program आपको थोड़ा सा tricky लगे होग सकता है, ना लगे, अगर आपने videos पूरे सही से देखें, यहां तक तो नहीं लगेगा क्योंकि ये जो program है, इसमें concept तो वही use हो रहे हैं लेकिन उसके बावजूद भी मैं कहता हूं आप लोग को कि आप लोग ये वाला जो वीडियो है इसको दियान से 51, 52 को देख लेना क्योंकि आगे, जो भी हम concept use करेंगे उसमें ये इस्तेमाल होगा, और ये concept आप लोग पीछे करके फिर देख लेना जहां मैंने बताया है, क्योंकि ये important है ये pointer है, उसको अगर आप चला रहे हो तो finally उसका, जो आपर वो point कर रहा है वो वापस से रिसाइटो के शुरू में नहीं आएगा pointer एक variable है, जो कि address store कर रहा है, जब मैं ptr को 3 को touch करा रहा हूँ, उसका मतलब ये है कि ptr जो है, वो 3 का address store कर रहा है और ज़रूरी नहीं है कि जो ptr है वो 3 का address अगा store कर चुका है depending upon कितने objects आपने बनाएं उस object पर आएगा, अगर आपने 3000 object बनाएं तो एक से लेगे, 3000 सारे जो object से उनमें आएगा index definitely 0 से start होगी इसलिए आपर plus 1 किया है मैं चाता हूँ कि आप इस code को खुद से type करके लिखें और समझें इसको, एक एक चीज को देखें आप लोगों को समझ में आ गई होगी और आप लोगों को मेरे साब से जादा से जादा programs लिखने की ज़रूआते इस point पर क्योंकि आगे videos में हम ये सारे concepts को और आगे बढ़ाएंगे तो यहाँ पर मैं बस आप लोगों से यह कहूँगा कि I hope की समझ में आ गया आप लोगों को अगर ये playlist access नहीं करें तो इसको जरूर कर ले ना और एक आप लोगों से request करना चाहूँगा इस point पर अब आप लोग शायद मेरी request को entertain करें ना करें मुझे नहीं मालूम लेकिन मेरी request आप लोगों से रही कि free of cost आपके लिए अच्छे अच्छे courses में ला पाऊँगा तो please इस playlist को access करके पहले तो खुद देख लेना वो बहुत important है आप लोग देख लो मैंने आप लोगों के लिए बनाए course उसके बाद कम से कम दो-तीन friends को अगर आप share करोगे groups में अगर डालोगे तो काफी help मिलेगी और आप उसको group में spamming नहीं करना है आपको simply playlist डालना है और आपको बताना है कि आपर C++ का एक amazing course चल रहा है और definitely लोगों को भी बहुत फाइदा मिलेगा इससे और लोग भी जो है बहुत खुश होंगे जब आप फी playlist डालेंगे so अभी के लिए इस वीडियो में इतना है इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना thank you so much guys for watching this video and I'll see you next time